Hello friends and welcome to learn easy. दोस्तों, ये हमारा आधुनिक भारतीय इतिहास की सीरीज का फोर्टीन्थ पार्ट है, चौदहवां भाग है। इससे पहले वाले वीडियो में हमने बात की थी कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल तक की। इस वीडियो में हम जानेंगे अठारह की क्रांति के बारे में। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए हमारी जितनी भी सीरीज चल रही हैं, आधुनिक भारत का इतिहास, प्राचीन भारत का इतिहास, संविधान, करंट अफेयर्स वीकली और मंथली, और इसके बाद साइंस की सीरीज, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स की, और अपडेट होने वाली सीरीज की जानकारी और मिसलेनियस सीरीज जो चल रही है, उन सबको रेगुलर रूप से पाने के लिए आप चैनल सब्सक्राइब करें, जिससे आपको जैसे ही कोई वीडियो अपलोड होता है तुरंत आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके, आप तुरंत उसका लाभ उठा सकें। और आप हमें एफबी पर, फेसबुक पर भी प्राप्त कर सकते हैं। फेसबुक पर learn easy group search करके आप वहाँ से भी वीडियोस प्राप्त कर सकते हैं, ज्वाइन की रिक्वेस्ट भेज के ज्वाइन कर सकते हैं, मेंबर बन सकते हैं। सो आइए शुरू करते हैं अठारह की क्रांति। अठारह की क्रांति जानने से पहले हम नज़र डालेंगे कि अठारह की क्रांति की पृष्ठभूमि क्या थी। अठारह की क्रांति क्यों पनपी, क्यों उपजी, अठारह का जो विद्रोह हुआ वो क्यों हुआ। जैसा कि जब से ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी भारत में, उस समय से लेकर के और उन्नीस ईस्वी तक, जब तक भारत स्वतंत्र नहीं हुआ, अंग्रेजों का सिर्फ जो मुख्य लक्ष्य था वो दो ही मुख्य लक्ष्य थे। पहला, व्यापारिक शोषण। वो व्यापारिक शोषण करके अधिक से अधिक लाभ कमाना चाहते थे, और दूसरा, उनका जब व्यापार में लाभ होने लगा, प्रलोभन बढ़ा, तो उनका जो दूसरा मुख्य उद्देश्य बना वो साम्राज्य विस्तार था। भारत में जब उन्होंने अपना आधिपत्य कायम कर लिया, अपनी सत्ता स्थापित कर ली, तब ईस्ट इंडिया कंपनी का मुख्य जो उद्देश्य बना वो शोषण के साथ साथ साम्राज्य विस्तार भी हुआ, जिसका विद्रोह था वो समय समय पर बाहर आता रहा, जो कि बहुत ही अल्प रूप से आता रहा। उदाहरण के तौर पर अगर देखेंगे तो वेल्लोर का विद्रोह जो 1806 ईस्वी को हुआ, बैरकपुर का विद्रोह 1824 ईस्वी का, और फिरोजपुर रेजिमेंट का विद्रोह, ये कुछ उदाहरण हैं जो विद्रोह समय समय पर आते रहे। और एक छोटी सी चिंगारी बोल सकते हैं जो भारतीय थे उनके अंदर ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ और अंग्रेजों के खिलाफ पनप रही थी। और जो अठारह की क्रांति हुई उसके स्वरूप को जो इतिहासकार हैं वो किस हिसाब से देखते हैं उस पर एक नज़र डालेंगे। तो जो अंग्रेजी इतिहासकार थे, कुछ प्रमुख इतिहासकारों के नाम यहाँ पर <coughs> सॉरी कुछ प्रमुख इतिहासकारों के, अंग्रेजी इतिहासकारों के नाम लेंगे, जैसे ट्रेवेलियन, के मालसेन और लॉरेंस। इन लोगों ने जो अठारह की क्रांति थी, उसको केवल सीमित सैनिक विद्रोह करार दिया है। चूँकि ये एक अंग्रेज़ों के खिलाफ क्रांति थी और ये अंग्रेज़ी इतिहासकार हैं, इसी के कारण इन लोगों ने जो अठारह की क्रांति थी, उसको सिर्फ़ एक सीमित सैनिक विद्रोह करार दिया और इसमें जनसाधारण का बिल्कुल भी समर्थन नहीं माना है। अनेक ब्रिटिश इतिहासकारों ने इसको मुस्लिम षड्यंत्र और ईसाइयों के विरुद्ध विद्रोह माना है। कुछ इतिहासकार इसको सैनिक विद्रोह, सीमित सैनिक विद्रोह मानते हैं और कुछ इतिहासकार इसे मुस्लिम षड्यंत्र तो कुछ इसे ईसाइयों के विरुद्ध विद्रोह मानते हैं। सर जॉन लॉरेंस और सीले ने इसे मात्र एक सैनिक विद्रोह माना है, जिसमें इसने किसी भी जनसाधारण के सहयोग की स्वीकार नहीं किया है सहयोग की जो अगर बात कहें तो उसको स्वीकार नहीं किया है। लेकिन जो भारतीय इतिहासकार हैं, उन, वे इसे एक राष्ट्रीय आंदोलन मानते हैं। कुछ भारतीय इतिहासकार इसको एक प्रथम स्वतंत्रता संग्राम मानते हैं तो कुछ इसे राष्ट्रीय आंदोलन के रूप में देखते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं और विस्तार से चर्चा करते हैं अठारह की क्रांति की। तो जो अठारह की क्रांति थी, उसका जो तत्कालिक कारण था, हालाँकि अठारह की क्रांति के शुरुआत से बहुत से कारण इतिहासकार जोड़ के देखते हैं। कुछ इसमें राजनीतिक कारण जोड़ के देखते हैं, जैसे कि जब मुगल सम्राट का जो पद छीना और अपना आधिपत्य कायम किया अंग्रेज़ों ने तो कुछ इसको आर्थिक कारण मानते हैं, जो अत्यधिक शोषण हो रहा था भारतीयों का, उसका तो कुछ इसको सैनिक कारण मानते हैं। लेकिन जो अठारह की क्रांति का तत्कालिक कारण था, उस समय का कारण था जो विद्रोह हुआ। अगर उसकी बात करते हैं तो अठारह ईस्वी में ब्रिटिश सरकार ने सैनिकों को ब्राउन बेस्ड बंदूक जो पहले से चल रही थी, उसकी जगह पे न्यू इनफील्ड राइफल का प्रयोग करने के लिए प्रस्ताव दिया और ये राइफलें, न्यू इनफील्ड राइफलें सैनिकों को प्रदान की। लेकिन इसमें मुख्य बात यह थी कि जो न्यू इनफील्ड राइफल थी, उसमें चर्बी युक्त कारतूस का प्रयोग होता था और उसको मुँह से खींचना पड़ता था। जो चर्बी युक्त कारतूस था, उसको मुँह से खींचना पड़ता था। सर्वप्रथम बंगाल में यह अफवाह उड़ी की कारतूस में गाय और सुअर की चर्बी का उपयोग किया गया है। सर्वप्रथम बंगाल में अफवाह उड़ी की कारतूस में जो चर्बी का प्रयोग प्रयोग हुआ है, वो गाय की चर्बी और सुअर की चर्बी है। अफवाह के बाद सरकार ने कारतूस, जो कारतूस थे, उनको वापस मांगना शुरू कर दिया। इससे क्या हुआ, जब सरकार, अब पहले तो अफवाह उड़ी, इसके बाद सरकार ने कारतूसों को वापस मंगाना शुरू किया, जिससे जो शक था वो यकीन में बदल गया कि कारतूस में गाय और सुअर की चर्बी का प्रयोग किया गया है।
सबसे पहले बंगाल के दमदम में सैनिकों ने कारतूस के प्रयोग से मना कर दिया। तो ये प्रश्न सबसे महत्वपूर्ण है अठारह की क्रांति में। आ, मतलब जो शुरुआत के महत्वपूर्ण प्रश्नों में अगर बात करते हैं तो ये प्रश्न कई बार पूछा गया है कि सबसे पहले कहाँ पर सैनिकों ने कारतूस के प्रयोग का विरोध किया या मना किया? तो जो सबसे पहले बंगाल में दमदम में दमदम जो बंगाल में है वहाँ पर सैनिकों ने कारतूस के प्रयोग से मना कर दिया। इसके बाद जो मुख्य विरोध सामने आया वो 28 मार्च अठारह को बैरकपुर छावनी के चौबीस चौंतीसवें रेजिमेंट के सैनिक मंगल पांडे ने इसका खुलकर विरोध किया और कारतूस के प्रयोग से पूरी तरह मना किया और नहीं मानने पर इसने एडजुटेंट लेफ्टिनेंट बाग की हत्या कर दी गोली मारकर और सर्जेंट यूरसन की भी गोली मारकर हत्या कर दी। जब इसने पहले तो मना किया, विद्रोह किया और विद्रोह के साथ साथ इसने लेफ्टिनेंट बाग की एडजुटेंट लेफ्टिनेंट बाग की और सर्जेंट यूरसन की गोली मारकर हत्या कर दी। इसके परिणाम स्वरूप मंगल पांडे को गिरफ़्तार किया गया और अठारह में 10 अप्रैल को मंगल पांडे को फांसी दे दी गई, जिससे विद्रोह की ज्वाला जो थी वो पूर्ण रूप से पूरे देश में भड़क उठी। तो ये जो तत्कालिक कारण था वो कारतूस का प्रयोग था और इसकी जो शुरुआत हुई सबसे पहले दमदम में हुई और जो मना किया सबसे पहले दमदम में सैनिकों ने कारतूस के प्रयोग को मना किया और 28 मार्च अठारह ये डेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 28 मार्च अठारह ईस्वी को बैरकपुर छावनी के चौंतीसवें रेजिमेंट के सैनिक मंगल पांडे ने एडजुटेंट लेफ्टिनेंट बाग और सर्जेंट ह्यूसन की गोली मारकर हत्या कर दी और 10 अप्रैल अठारह को मंगल पांडे को फांसी दे दी गई। इसके बाद आगे बात करते हैं विद्रोह का आरंभ। 24 अप्रैल अठारह ईस्वी में मेरठ के कुछ सैनिकों ने कारतूस लेने से मना किया, जिसका नतीजा यह हुआ कि उन पर मुकदमा चला और पचासी सैनिकों को नौकरी से निकाला गया और उन पर मुकदमा चला और उनको कैद किया गया। ये जो मुख्य बात हुई 24 अप्रैल अठारह को हुई, जब मेरठ के कुछ सैनिकों ने कारतूस लेने से मना किया। 10 मई अठारह को पैदल टुकड़ी जो थी यहाँ पर एक टू एक्स्ट्रा लिख गया है, वो ट्वेंटी एन आई है, जो पैदल टुकड़ी थी ट्वेंटी एन आई उसके सभी भारतीय सैनिकों ने विद्रोह किया। और विद्रोह का नतीजा ये हुआ कि जो सैनिकों को जिनको नौकरी से निकाला था और जो भारतीय सैनिकों को कैद किया था, उनको इन्होंने छुड़ाया, अंग्रेज़ी हथियारों की बहुत अधिक मात्रा में लूटपाट की। तो यहाँ से विद्रोह की जो नींव पड़ी वो मेरठ से पड़ी और 10 मई अठारह को पैदल टुकड़ी 20 एन आई, जो पैदल टुकड़ी थी 20 एन आई, उसके सैनिकों ने विद्रोह करके कैद सैनिकों को छुड़ाया और हथियारों की लूटपाट की। अब बात करेंगे प्रमुख स्थान एवं संबंधित व्यक्ति। मतलब अठारह की क्रांति में किन किन प्रमुख स्थानों से किस किस संबंधित व्यक्ति ने सहयोग किया या विद्रोह का जो है नेतृत्व किया और उसमें जो महत्वपूर्ण बिंदु सामने आए उसकी। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं दिल्ली से। दिल्ली दिल्ली जब मेरठ में विद्रोह आरंभ किया तो विद्रोही मेरठ के बाद सीधा दिल्ली पहुँचे। दिल्ली पहुंचकर इन्होंने अंग्रेज़ों को दिल्ली से भी खदेड़ दिया और वहाँ पर अपना कब्जा जमा लिया। विद्रोहियों का कब्जा दिल्ली पर हो गया अठारह में ही। और जो विद्रोही थे, इन्होंने बहादुर शाह ज़फ़र को अपना सम्राट घोषित कर दिया। जो बहादुर शाह ज़फ़र था, इसको विद्रोहियों ने अपना सम्राट घोषित कर दिया। विद्रोहियों ने दिल्ली में शासन चलाने के लिए एक परिषद का भी गठन किया, जिसमें सैन्य और असैन्य दोनों शामिल थे। अठारह जो दिल्ली में अठारह में जब दिल्ली कूच किया और वहाँ पर भी विद्रोहियों ने अपना कब्जा किया तो वहाँ पर शासन चलाने के लिए एक परिषद का गठन किया, जिसमें सैनिक और असैनिक शक्तियाँ दोनों शामिल थीं। लेकिन 20 सितंबर अठारह में हडसन के नेतृत्व में अंग्रेज़ी सेना ने पुनः दिल्ली पर कब्जा कर लिया। बहादुर शाह ज़फ़र इसको कैद किया और रंगून भेज दिया। सबसे पहले तो बहादुर शाह ज़फ़र अपनी जान बचाने के लिए हुमायूं के मकबरे में जाकर छिप गया, लेकिन बाद में इसने मृत्यु दंड ना देने के शर्त पर आत्मसमर्पण किया और इसके बाद इसको कैद करके रंगून भेज दिया गया। और रंगून में ही इसकी अठारह ईस्वी में मृत्यु हो गई, जिसकी चर्चा हम मुगल साम्राज्य में भी कर चुके हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कानपुर की। कानपुर कानपुर में जो विद्रोह हुआ, उसका नेतृत्व नाना साहब ने किया। नाना साहब, जिनका एक अन्य नाम धोंडो पंत था, उन्होंने कानपुर विद्रोह का नेतृत्व किया। नाना साहब ने लड़ाई की ज़िम्मेदारी रामचंद्र पांडुरंग, इनको तात्या टोपे के नाम से जानते हैं, सामान्य नाम जिनका तात्या टोपे था, और उनको तात्या टोपे को नाना साहब ने लड़ाई की ज़िम्मेदारी सौंपी। विद्रोहियों ने कानपुर पर अधिकार कर लिया। जो नेतृत्वकर्ता थे पांडुरंग, रामचंद्र पांडुरंग, उनके नेतृत्व में छावनी पर, कानपुर छावनी पर हमला किया और कब्जा कर लिया।
इसके साथ ही सर जनरल ह्यू व्हीलर, जो कि छावनी का जर्नल था, उसने एक शर्त पे आत्मसमर्पण किया कि उसको सुरक्षित रूप से इलाहाबाद पहुँचाया जाएगा। जब विद्रोहियों ने कानपुर छावनी पर हमला किया और कब्जा कर लिया तो कानपुर छावनी के जनरल सर ह्यू व्हीलर ने उसको सुरक्षित इलाहाबाद पहुँचाने की शर्त पर आत्मसमर्पण कर दिया। लेकिन विद्रोहियों ने कानपुर में ही सत्ती चौरा नामक स्थान पर इसकी हत्या कर दी। जो व्हीलर था उसकी हत्या कानपुर में ही कर दी गई। इसके बाद अठारह दिसंबर में कैंपबेल के नेतृत्व में अंग्रेज़ी सेना कानपुर पहुँची और कैंपबेल के नेतृत्व में ही अंग्रेज़ी सेना ने कानपुर विद्रोह का अंत किया। विद्रोह के अंत के साथ ही जो नाना साहब थे, वो नेपाल भाग गए अपनी जान बचाने के लिए और तात्या टोपे पकड़े गए और तात्या टोपे को बाद में फांसी की सजा सुनाई गई। आगे बढ़ते और बात करते हैं लखनऊ की। जो लखनऊ था, वहाँ पर जो विद्रोह हुआ, उसका नेतृत्व तो बेगम हज़रत महल ने किया। बेगम हज़रत महल जो नवाब वाजिद अली शाह की पत्नी थी। दोस्तों, यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि कई बार एग्ज़ाम्स में शहर मतलब स्थान और वहाँ पर किसने नेतृत्व किया, ये पूछा जाता है। तो जैसे बात की कि कानपुर का जो नेतृत्व किया, वो नाना साहब ने किया और ऐसे ही <coughs> सॉरी तो कानपुर का जो नेतृत्व किया वो नाना साहब ने किया, लखनऊ का नेतृत्व जी किया, वो हज़रत बेगम हज़रत महल ने किया। तो ये जो चीज़ें हैं इनको अच्छे से याद करिए क्योंकि एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आइए बात करते हैं आगे। हज़रत बेगम के नेतृत्व में ही विजरिस को अवध का नवाब घोषित किया गया। विद्रोहियों ने बहुत ही जल्द संपूर्ण अवध को अपने कब्जे में ले लिया। लेकिन जून अठारह में कैंपबेल के नेतृत्व में अंग्रेज़ी सेना ने लखनऊ विद्रोह को समाप्त किया और जान बचाने के लिए बेगम हज़रत महल जो है वो नेपाल चली गई। इसके बाद आगे बात करते हैं झांसी विद्रोह की। झांसी विद्रोह जो इतिहास में बहुत ज़्यादा चर्चित है क्योंकि इस विद्रोह में कई महत्वपूर्ण घटनाएँ हुई और इस विद्रोह का जो नेतृत्व किया वो रानी लक्ष्मीबाई ने किया। और जो रानी लक्ष्मीबाई थी, वो गंगाधर राव की विधवा थी। मार्च अठारह ईस्वी में ह्यूमरोज की सेना ने झांसी पर हमला किया। ह्यूरोज की सेना ने जब झांसी पर हमला किया और झांसी में रानी लक्ष्मीबाई के साथ युद्ध हुआ तो इस युद्ध में यूरोज की सेना विजित हो गई। इसके बाद जो रानी लक्ष्मीबाई थी, वो ग्वालियर पहुँची और ग्वालियर के कुछ विद्रोहियों के संपर्क में आकर ग्वालियर पर भी अधिकार कर लिया। लेकिन चूँकि यूरोज ने झांसी पर कब्जा किया था और झांसी ग्वालियर के बहुत ही निकट था तो यूरोज पीछे पीछे फिर से ग्वालियर पहुँचा और इसने ग्वालियर पर भी हमला किया।
यूरोज से कोटा और मुयार के, मुरार का युद्ध हुआ। इस युद्ध में ही रानी जो लक्ष्मीबाई थी, झांसी की रानी, उनकी मृत्यु हो गई, वो वीरगति को प्राप्त हुई। तो रानी लक्ष्मीबाई की जो मृत्यु हुई, वो कोटा और मुरार के युद्ध में हुई, जो यूरोस के साथ लड़ा गया। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बिहार की। बिहार मतलब जगदीशपुर, उस समय जो जगदीशपुर का नेतृत्व किया, वो कुंवर सिंह ने किया। कुंवर सिंह की उम्र उस वक्त जब नेतृत्व कर रहे थे, तकरीबन 80 वर्ष थी और कुंवर सिंह ने पूरे राज्य को अंग्रेज़ों से मुक्त किया। ये इनकी एक बहुत ही बड़ी उपलब्धि थी। इलाहाबाद विद्रोह की बात करते हैं तो इलाहाबाद विद्रोह का नेतृत्व मौलवी लियाकत अली ने किया। जो विद्रोह का नेतृत्व किया वो मौलवी लियाकत अली ने किया इलाहाबाद विद्रोह का नेतृत्व। और इलाहाबाद विद्रोह का जो दमन हुआ वो अंग्रेज़ों की तरफ़ से जनरल नील ने किया। आगे बढ़ते और बात करते हैं फैजाबाद विद्रोह की। तो फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला शाह ने अंग्रेज़ों के खिलाफ जिहाद का नारा दिया और गोरिल्ला युद्ध नीति अपनाई। तो जो फैजाबाद का नेतृत्व किया वो मौलवी अहमदुल्ला शाह ने किया और अंग्रेज़ों के खिलाफ जिहाद का नारा दिया। तो अंग्रेज़ों के खिलाफ जिहाद का नारा किसने दिया, ये सवाल कई बार एग्ज़ाम में पूछा गया है। तो अंग्रेज़ों के खिलाफ जिहाद का नारा मौलवी अहमदुल्ला शाह ने फैजाबाद विद्रोह में के नेतृत्व के दौरान दिया और इसने ही गोरिल्ला युद्ध नीति की पद्धति को अपनाया। फैजाबाद युद्ध का जो दमन किया, विद्रोह का जो दमन किया, वो कैंपबेल ने किया। अब बात करते हैं बरेली विद्रोह की। तो जो बरेली विद्रोह था, उसका नेतृत्व तो खान बहादुर खान ने किया और बरेली विद्रोह का जो दमन किया, वो कैंपबेल की सेना ने किया। आगे बढ़ते और बात करते हैं फतेहपुर विद्रोह की। तो जो फतेहपुर विद्रोह था, उसका नेतृत्व अजीमुल्ला ने किया। अजीमुल्ला ने फतेहपुर विद्रोह का नेतृत्व किया और जनरल रेनर्ड ने इसका दमन किया। मथुरा विद्रोह की बात करते हैं तो मथुरा में देवी सिंह ने विद्रोह का नेतृत्व किया और गोरखपुर में विद्रोह का नेतृत्व निज़ाम मोहम्मद और गजाधर सिंह ने संयुक्त रूप से किया। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं असफलता के कारण। अठारह में भारत को स्वतंत्रता क्यों नहीं प्राप्त हुई और ये जो विद्रोह था, ये क्यों असफल हुआ? ये कारण कई बार विस्तृत रूप से जो सवाल होते हैं, उनके लिए महत्वपूर्ण होता है। तो एक नज़र डालते हैं इस पे, कुशल नेतृत्व का अभाव। ये सबसे मुख्य बिंदु था जो अठारह की क्रांति का असफलता का कारण बना। कुशल नेतृत्व के अभाव को हम इस प्रकार समझेंगे कि जब विद्रोहियों ने एक उदाहरण ले सकते हैं अठारह की क्रांति से रिलेटेड कि जब विद्रोहियों ने मेरठ पर हमला किया और इसके बाद दिल्ली में भी अंग्रेज़ों को खदेड़ दिया और उन्होंने जब अपना नेतृत्वकर्ता बहादुर शाह ज़फ़र को बनाया तो उसमें नेतृत्व करने की क्षमता की कमी होने के कारण अंग्रेज़ों ने पुनः दिल्ली पर अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया। तो ये जो एक मुख्य बिंदु था, जो नेतृत्व की कमी थी, ये असफलता का एक महत्वपूर्ण बिंदु सामने आता है, असफलता का एक महत्वपूर्ण कारण साबित होता है। आगे बढ़ते और बात करते हैं सीमित स्वरूप की। तो जो विद्रोह था अठारह ईस्वी का, उसका स्वरूप बहुत ही सीमित था। ये कुछ क्षेत्रों में ही, कुछ राज्यों में ही हुआ, ना कि संपूर्ण भारतवर्ष में। और बहुत से राज्यों में विद्रोह न होने के कारण एक सीमित स्वरूप था तो अंग्रेज़ों को इस विद्रोह को दमाजे में ज़्यादा समय नहीं लगा। अब बात करते हैं देसी नरेशों की गद्दारी। कुछ जो देसी नरेश थे, उन्होंने धन के लालच में तो कुछ देसी नरेशों ने ज़मीन के लालच में, राज्य के लालच में अठारह क्रांति की जो सहयोग करने की नीति थी, उसका पालन ना करके उन्होंने देश के साथ गद्दारी की और अंग्रेज़ों का सहयोग किया, जो कि अठारह की क्रांति का एक असफलता का एक बड़ा कारण था। अब बात करते हैं सीमित साधन की। क्योंकि अठारह की क्रांति की शुरुआत जो की गई थी, वो सैनिकों के द्वारा की गई। और सैनिकों की तुलना में अंग्रेज़ों के पास जो संसाधन थे अस्त्र शस्त्र थे, हथियार थे, उनकी मात्रा बहुत अधिक थी और भारतीयों के पास जो संसाधन थे, वो बहुत ही अल्प मात्रा में थे, सीमित थे। यही कारण था कि भारतीय जो थे, वो ज़्यादा देर नहीं टिक पाए, ज़्यादा समय उनके पास नहीं मिला विद्रोह को आगे बढ़ाने का। अब बात करते हैं जन समर्थन का अभाव। ये भी एक मुख्य कारण था जो अठारह की असफलता हुई, उसमें जन समर्थन ने बहुत अधिक रूप से समर्थन प्रदान नहीं किया और यह सिर्फ़ कुछ राजाओं, कुछ महत्वपूर्ण नेतृत्वकर्ताओं की सेनाओं के द्वारा ही लड़ा गया, जो कि असफलता का कारण सिद्ध हुआ। आगे बात करते हैं अंग्रेज़ों का कुशल नेतृत्व और सैन्य शक्ति। क्योंकि अंग्रेज़ों के पास एक बहुत ही अच्छी सैन्य शक्ति थी और उनमें नेतृत्वकर्ता की कमी नहीं थी। उनके जो नेतृत्वकर्ता थे वो बहुत ही कुशल थे। तो ये अंग्रेज़ों की सफलता का मुख्य कारण था और अठारह की क्रांति की असफलता का भी एक कारण सिद्ध हुआ। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं महत्वपूर्ण बिंदुओं पर अठारह की क्रांति की। तो अठारह की क्रांति के बाद जो ईस्ट इंडिया कंपनी थे, उसका अस्तित्व समाप्त हो गया और एक नवंबर अठारह को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र पढ़ा गया। उस घोषणा पत्र के मुख्य बिंदुओं पर नज़र डालेंगे तो सबसे पहला था कि कंपनी का जो कंपनी शासन है, वो अब समाप्त हो जाएगा पूर्ण रूप से और भारत में ब्रिटिश ब्रिटिश सत्ता जो है डायरेक्ट जो है महारानी के हाथों में होगी।
इसके बाद जो गवर्नर जनरल था, वो अब वायसराय भी होगा। इसके बाद डलहौजी की हड़प नीति की समाप्ति होगी और नए राज्यों को जीतकर अंग्रेज़ी राज्यों में नहीं मिलाया जाएगा। ये महारानी विक्टोरिया के घोषणा पत्र के मुख्य बिंदु थे। आगे बात करते हैं अन्य मुख्य बिंदुओं पर। तो अठारह ईस्वी को तात्या टोपे को फांसी दी गई। क्योंकि नाना राव तो नेपाल चले गए थे भागकर और तात्या टोपे जो पकड़ गए थे, उनको अठारह ईस्वी में फांसी दी गई। और इसी घटना के साथ अठारह की जो विद्रोह की घटना थी, वो अंतिम घटना सिद्ध हुई। तो तात्या टोपी को फांसी देना अठारह के विद्रोह की अंतिम घटना थी। विद्रोह का जो झंडा गीत था, उसकी रचना अजीमुल्ला खान ने की। अजीमुल्ला खान ने जो अजीमुल्ला खां थे, उन्होंने जो झंडा गीत था विद्रोह का, उसकी रचना की। विद्रोह का प्रतीक था कमल का फूल और रोटी। कमल का फूल और रोटी अठारह के विद्रोह का प्रतीक था और अठारह के विद्रोह के झंडे का रंग हरा था। सर सैयद अहमद खान ने विद्रोह को अपनी आँखों से देखा था और उनकी पुस्तक का नाम असवाब बगावत हिंद है। असवाब बगावत हिंद सर सैयद अहमद खान की पुस्तक का नाम है। वी डी सावरकर की पुस्तक का नाम जो है वो वार ऑफ़ इंडियन इंडिपेंडेंस है, जो अठारह की क्रांति से रिलेटेड है। अठारह की घटना को भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम भी वी डी सावरकर ने ही सर्वप्रथम कहा। तो ये जो है मुख्य बिंदु थे अठारह की क्रांति के। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने जाना अठारह की क्रांति को और अपने आने वाले वीडियोस में अब हम चर्चा करेंगे राष्ट्रीय आंदोलनों की क्रमबद्ध तरीके से। सो, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें जिससे आपको रेगुलर अपडेट्स मिले, सारे सीरीज़ आप तुरंत प्राप्त कर सकें। और इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बचाएँ और अपने विचार बताने के साथ साथ आप अगर कुछ एडिशनल चाहते हैं, कोई नई सीरीज़ चाहते हैं तो उसके बारे में भी हमें बताएँ और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे अधिक से अधिक लोगों को लाभ मिल सके। Thanks for watching, thank you.